आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
The outer layer of pollen is made up of. यहाँ पे पूछा गया है कि पोलन ग्रेन जो है उसका आउटर लेयर किस चीज़ से बना हुआ होता है। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन में पहला है पोलेनिन। पोलेनिन क्या है? ये एक ऐसा एलिमेंट है जो कि हेल्प करता है सेल वॉल को स्टिफ रहने में। क्या करता है? स्टिफ रहने में हेल्प करता है। और चलिए देख लेते हैं, यहाँ पे एक पोलन ग्रेन का स्ट्रक्चर है जिसमें बाहर वाला जो है वो उसको हम लोग एक्साइन बोलते हैं और इनर जो लेयर है उसको इंटाइन बोलते हैं। इंटाइन जो है वो स्पेसिफिकली पेक्टिन या फिर सेलुलोज से बना हुआ रहता है, सेलुलोज या फिर पेक्टिन से बना हुआ रहता है। और ये क्या करता है, ये इनर लेयर जो है इसको सॉफ्ट बनाता है और सेमी परमिएबल बनाता है ताकि जो आउटसाइड से कुछ भी आए फॉरेन या कोई काम का मिनरल या न्यूट्रिएंट्स तो वो मेम्ब्रेन को पास कर सके। तो हमारा सेलुलोज और पेक्टिन दोनों इंटाइन में चले गए। अब लास्ट बचा है स्पोरोपोलेनिन। स्पोरोपोलेनिन जो है ये क्या है, ये एक क्रॉस लिंक पॉलीमर है जो किस किस से बना है, और यही मेन चीज़ है कि क्रॉस लिंक पे हम लोग को ध्यान देना है। और किस चीज़ से बना है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। तो ये क्या है, ये एक बहुत ही हार्ड सब्सटेंस है क्योंकि ये क्रॉस लिंक पॉलीमर बनाता है। और ये क्या करता है, ये पोलन को प्रोटेक्ट करता है, शॉक भी रेजिस्ट करता है ताकि जो एनवायरनमेंट में शॉक्स हो उससे पोलन ग्रेन जो है वो रप्चर ना हो जाए, उससे भी प्रोटेक्ट करता है। और क्या करता है, और ये जो है यही वो, यही वो सब्सटेंस है जो आउटर लेयर यानी कि एक्सिन में पाया जाता है। तो जो हम लोग का करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा स्पोरोपोलेनिन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।